चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है on a machine there is ten percent trade discount on the mark price of rupees two five triple zero but the machine is sold at rupees two one six triple zero after giving a cash discount how much is this cash discount. यानी एग्जामिनर ने कहा कि इस पर कितना cash discount दिया वो आपको बताना है। तो सिंपल सी बात है कि टोटल मार्क प्राइस जो दे रखा था वो मुझे टू फाइव फोर जीरो दे रखा था। इसका दस परसेंट निकालूंगा तो उसमें से एक जीरो माइनस होगी और एक जीरो के बाद इसी वैल्यू अगर मैं इसमें से माइनस करूंगा यानी two five one three four minus करूंगा तो मेरे पास जो वैल्यू बचेगी वो कितनी बचेगी, टू टू फाइव और ये मेरे पास में ट्रिपल जीरो बचेगी। और वो बेच कितने में रहा है, टू वन सिक्स और ये ट्रिपल जीरो में बेच रहा है। इन दोनों का जब डिफरेंस करूंगा, डिफरेंस कितना आएगा मेरे पास में, नाइन थाउजेंड आएगा आपका। नाइन थाउजेंड किस पर डिस्काउंट दिया, यानी बेचना इतने पे था, बेच इतने में दिया, तो टू टू फाइव और ये हो जाएगा आपका ट्रिपल जीरो। इन टू में हंड्रेड करूंगा तो मुझे cash discount की वैल्यू मिल जाएगी। इन तीन जीरो से तीन जीरो गया तो नौ से आएगा तो नौ दूनी अट्ठारह और नौ पंजे पैंतालीस और पच्चीस चौके सौ, यानी कि चार परसेंट क्या आएगा इसका आपका डिस्काउंट आएगा, जो cash discount है, यानी कि ऑप्शन जो बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार फिर देखते हैं। देखिए जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, ये लास्ट की ना तीन जीरो इसकी आपने इसकी उड़ा दीजिए, इसकी भी लास्ट तीन जीरो इसकी उड़ा दीजिए। देखिए क्या आंसर सेम आता है, इससे भी चेक करते हैं। भाई टू फिफ्टी है मेरे पास में वैल्यू, उसका मैंने टेन परसेंट डिस्काउंट निकाला तो टेन बटे में आपका सौ निकालूंगा, तो इससे ये गया, इससे ये गया, तो टू फिफ्टी में से आपका ट्वेंटी फाइव माइनस करूँगा तो मेरे पास फाइव बचेगा, टू बचेगा और टू बचेगा, यानी कि उसकी जो वैल्यू है एक डिस्काउंट देने के बाद टू टू फाइव रुपीज़ बची, ये उसकी वैल्यू बची। अब कह रहा है कि इस वाले को भी उसने क्या, उससे कम कीमत में बेच दिया, कितना, दो सौ सोलह रुपये में बेच दिया। इन दोनों का जब डिफरेंस देखूं तो डिफरेंस कितना आ रहा है मेरे पास, नौ रुपये। नौ रुपये डिफरेंस कितना आ रहा है, टू टू फाइव पर आ रहा है। इन टू में मैं अगर हंड्रेड करूँगा तो मेरे पास में डिस्काउंट क्या आ जाएगा, डिस्काउंट परसेंटेज आ जाएगा, यानी कि जो cash discount दिया सर नौ, तो नौ दूनी अट्ठारह और नौ पंजे पैं नौ पंजे पैंतालीस और पच्चीस चौके सौ, यानी चार परसेंट का आपका डिस्काउंट आ रहा है। यानी कि अगर कभी कभी मेरे पास ज़्यादा बड़ी वैल्यू आए तो लास्ट की जितनी वैल्यू बराबर बराबर उनको काट दूंगा तो भी मेरे को मेरा आंसर करेक्ट मिल जाएगा। नहीं तो इसमें देख लीजिए इसके पीछे कितनी थी, एक दो और तीन जीरो थी, तो यहाँ पे एक दो तीन जीरो लगा दी, तो यहाँ पे एक दो तीन जीरो लगा दीजिए, यहाँ पे कितनी एक दो तीन जीरो आ जाएगी, यहाँ पे कितनी एक दो तीन जीरो आ जाएगी, तो तीन जीरो इसका मतलब यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका, ये नौ हज़ार आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा एक दो तीन आ जाएगा। बात वही है, ये लास्ट में कटेगा या फिर यहाँ काट लीजिए। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।